हेलो फ्रेंड्स, मैं भारती आप सभी का अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ थर्टी एट साइज़ के अकॉर्डिंग princess cut blouse की cutting और stitching. ये देखिएगा, ये मेरा मेन फैब्रिक है और इसे मैंने लिया है। देखिए इस तरीके से ये गोल्डन कलर की फैब्रिक है, इसमें थोड़ी शाइनिंग रहती है और इसी से हम piping तैयार करेंगे प्रिंसेस कट के लिए। यहाँ से हम अस्तर को लेंगे। अस्तर आप यहाँ से दो फोल्ड में लीजिएगा। तो ये हम फ्रंट से ओपन रख रहे हैं इसे इस तरीके से। इसके बाद हम यहाँ पे लेंथ लेंगे। तैयार लेंथ हमें यहाँ पे साढ़े चौदह इंच रखनी है। तो फ्रंट से हमारा यहाँ पे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रहेगा सिलाई मार्जिन के लिए। प्रिंसेस कट में हमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेना होता है। इस तरीके से आप जितना भी लेंथ लीजिएगा उसमें डेढ़ इंच प्लस करके यहाँ से आपको लेना है। टोटल लंबाई मैंने यहाँ पे सोलह इंच पे रखी है इस तरीके से। और यहाँ से अब हम देखिए हाई हुक की पट्टी के लिए हाफ़ इंच मार्किंग कर लेंगे अपनी ओर से। अब हम लेंगे शोल्डर सिक्स इंच पे। आर्मोल्स भी हमें सिक्स इंच पे ही लेना है। डीप नेक के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे armhole and shoulder six inch पे रखना है थर्टी एट साइज़ के अकॉर्डिंग। और यहाँ से हाफ़ इंच एक आर्मोल्स की तिरछी लाइन ड्रॉ कर लीजिएगा। चेस्ट का हम फोर्थ पार्ट लेंगे थर्टी एट साइज़ के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे फोर्थ पार्ट लेंगे साढ़े नौ इंच। डेढ़ इंच हमें सिलाई मार्जिन को रखा है। एक इंच हम और एक्स्ट्रा ऊपर की ओर से रखेंगे जो कि प्रिंसेस कट शेप में हमें एक्स्ट्रा लेना है। और यहाँ से आप आर्मोल्स की गोलाई अंदर की ओर से इसकी गहराई दीजिएगा। थर्टी टू साइज़ हमारा कमर है तो इसका फोर्थ पार्ट लेंगे हम एट इंच और यहाँ से हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे सिलाई मार्जिन का। दो इंच हम और एक्स्ट्रा लेंगे जो कि प्रिंसेस कट का शेप के लिए रहेगा हमारा। और अब हम नेक लाइन बनाएँगे, देखिएगा नेक लाइन को ड्रॉ करेंगे तो ऊपर से हमें नेक की चौड़ाई रखनी है सवा दो इंच पे, नीचे से मैंने इसकी चौड़ाई तीन इंच पे रखी है। लेंथ मैंने यहाँ पे सेवन इंच लिया है नेक का, आप अपने अकॉर्डिंग ही लीजिएगा। और यहाँ से अब हमें गुलाई लगा लेना है, नेक का शेप दे देंगे। टक्स पॉइंट हम यहाँ से लेंगे साढ़े दस इंच और यहाँ से आप ऊपर की ओर से चौड़ाई रखिएगा इसके फोर इंच पे। नीचे से आप इसकी चौड़ाई साढ़े तीन इंच पे लीजिएगा और यहाँ से आपको देखिए इस तरीके से शेप दे देना है। यहाँ से आपको एक्स्ट्रा देखिए बढ़ाना है दो इंच पे, हम यहाँ पे दो इंच पे मार्क कर लेंगे, अच्छे से छोटा बॉक्स तैयार कर लेंगे और इसमें आपको प्रिंसेस कट का शेप कुछ इस तरीके से लगा लीजिएगा। हाफ़ इंच हमें ऊपर की ओर से उठाते हुए यहाँ पे मार्किंग कर लेना है और इस तरीके से हम फ्रंट की cutting कर लेंगे। देखिएगा इस तरीके से आप मार्क पर बिल्कुल अच्छे तरीके से फिनिशिंग के साथ यहाँ पे आप कट कर लीजिएगा। यहाँ से भी हम इसको इस तरीके से कट कर लेंगे, देखिएगा। इसके बाद हम यहाँ पे देखिए जो भी हमारा हाई की पट्टी के लिए एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने मार्किंग की थी और यहाँ पे इसे हम कट करके बराबर कर लेंगे अच्छे तरीके से।
और अब हम देखिए यहाँ से नेक को अच्छे तरीके से फिनिशिंग देने के लिए पेपर पेस्टिंग यूज़ करेंगे। पेपर पेस्टिंग को मैंने दो फोल्ड लगाकर इस तरीके से सीधा कर लिया है अच्छे तरीके से और पिन से अटैच कर लेंगे। हाफ़ इंच हमें यहाँ से अपनी और साइड से सिलाई मार्जिन का हमें रखना है। ये देखिएगा इस तरीके से हमारे सिलाई मार्जिन का एक्स्ट्रा रहेगा यहाँ पे। और इसके बाद हम जब बिल्कुल सेम यहाँ पे मेजरमेंट ले लेंगे। ऊपर से मैंने यहाँ पे सवा दो इंच पे लेंगे इसकी चौड़ाई, नीचे से मैंने यहाँ पे तीन इंच पे इसकी चौड़ाई रखी है। लेंथ हम यहाँ पे सेवन इंच लिए हैं, आप अपने नेक के अकॉर्डिंग ही लीजिएगा। बाहर की ओर से आपको यहाँ पे इस तरीके से गोलाई लगा लेनी है। अच्छे तरीके से हम यहाँ पे गोलाई का शेप दे देंगे, नेक को ड्रॉ कर लेंगे और इसके बाद आपको पिन से अटैच कर लेना है। पिन से अटैच कर लेने के बाद आपको यहाँ से अच्छे तरीके से फिनिशिंग के साथ हम मार्क पर कट कर लेंगे। तो ये देखिएगा इस तरीके से हमारी कटिंग हो चुकी है। सेंटर से भी हम कट कर लेंगे इसको। तो ये देखिएगा इस तरीके से मैंने मेन फैब्रिक के साथ भी इसको कट कर लिया है और अब हम इसे अस्तर को इस तरीके से सेट कर लेंगे। अच्छे से सेट कर लेने के बाद हम यहाँ पे इसे यहाँ से अटैच करेंगे। तो ये देखिएगा इस तरीके से हमें कॉर्नर की सिलाई देते हुए यहाँ सही तरीके से अटैच कर लेना है। इसमें जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है आप कट कर लीजिएगा और यहाँ पे देखिए इसे कट करके बराबर कर लेंगे हम। इसे भी हम कट कर लेंगे दूसरे पीसेस को और ये हमारा तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से हमें और भी जो एक्स्ट्रा पीसेस है हम इसे अस्तर के साथ अटैच कर लेंगे यहाँ पे और इसे एक्स्ट्रा कपड़े के साथ कट भी कर लेंगे। नेक को हमें इस तरीके से एक्स्ट्रा कपड़े के साथ सेट करना है। अब हम नेक को फिनिशिंग देंगे। तो यहाँ से आप पिन से अच्छे तरीके से अटैच कर लीजिएगा दोनों ही पीसेस में और इसके बाद आपको एक सिलाई अंदर की ओर से लगानी है। ये सिलाई हमारी पेपर पेस्टिंग पे रहेगी, इससे अच्छे से हमारा पेपर पेस्टिंग फिक्स हो जाएगा। ये देखिएगा दोनों ही पीसेस में हम इसी तरीके से अटैच कर लेंगे और अब हम इसमें जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है कट करके हम इसे हाफ़ इंच कपड़े को रखेंगे, बाकी एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लेंगे। इसमें हम छोटा छोटा कट्स भी बना लेंगे इस तरीके से, ताकि हम देखिए इसको जब फोल्ड करेंगे तो इसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आएगी। तो साइड से हम इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमारी सिलाई लग चुकी है और अब हम इसे नेक के साथ अटैच करेंगे। तो ये देखिए ये हमारा मेन फैब्रिक है और यहाँ से हम इसे पहले सेट कर लेंगे। ऊपर की ओर से जो एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है हमें कट कर लेना है।
यहाँ से पिन से अटैच कर लीजिएगा अच्छे तरीके से नेक को। अब यहाँ पे आपको सिलाई लगाना है, सेट करके आप नेक में सिलाई लगा लीजिएगा। तो यहाँ पे हमारी सिलाई बिल्कुल कॉर्नर की रहेगी, पेपर पेस्टिंग पे हमारी सिलाई बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। हाफ इंच अब हम सिलाई मार्जिन को रखते हुए जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है कट कर लेंगे। इसमें अब हम बारीक बारीक से कट बना लेंगे, देखिएगा इस तरीके से, ताकि हम इसे अंदर की ओर फोल्ड करेंगे और ये बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा फोल्ड आ जाएगा। तो इस तरीके से देखिए आपको फोल्ड हमारा आ गया है और अब हम सिलाई से इसे अटैच कर लेंगे। एक सिलाई हम ऊपर से फिनिशिंग की लगा लेंगे। तो ये हमारी सिलाई लग चुकी है, जो भी एक्स्ट्रा धागे वगैरह है आप कट कर लीजिए। अब हम यहाँ पे देखिए हाई हुक की पट्टी तैयार करेंगे। तो हाई हुक की पट्टी तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे तीन इंच की चौड़ाई में फैब्रिक को लिया है। ये अस्तर की फैब्रिक रहेगी और इस तरीके से आप दो फोल्ड लगाकर यहाँ पे सिलाई से अटैच कर लीजिए। इसके बाद हम यहाँ पे इसे पलट कर एक सिलाई यहाँ पे हम अस्तर पर लगाएंगे, इससे हमारी ये फिनिशिंग आ जाएगी। अब आपको यहाँ पे अंदर की ओर इसे फोल्ड कर लेना है। अच्छे तरीके से फोल्ड लगाकर आपको एक सिलाई यहाँ पे से पक्का कर लीजिए आप इसे। तो ये हमारा सिलाई लग चुका है। इसी तरीके से हम दूसरे पीसेस को तैयार करेंगे। दूसरे पीसेस में हमें मेन फैब्रिक का कपड़ा चाहिए होता है और इसे आपको यहाँ पे नीचे से सेट करना है। अच्छे से हम नीचे से सेट करके एक सिलाई से हम इसे कंप्लीट करेंगे। ऊपर से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लीजिएगा। आप यहाँ पे ऊपर की ओर से एक इंच ज़रूर कपड़े में रखिएगा, क्योंकि ये हमें ऊपर से फिनिशिंग देना होता है कपड़े को अंदर की ओर फोल्ड करके। तो यहाँ से हम इसे ऊपर की ओर से फोल्ड कर लेंगे और यहाँ से हम इसे देखिए यहाँ पे फोल्ड यहाँ लगाकर आपको सिलाई से पक्का कर लेना है। डबल सिलाई लगा लीजिएगा। और अब हम यहाँ से पाइपिंग को रेडी करेंगे। देखिएगा ये मैंने गोल्डन कलर की फैब्रिक को उरेब में कपड़े को कट किया है और इस तरीके से पाइपिंग की डोरी हमें अंदर से सेट कर लेना है और इसमें आपको वन प्रेशर फुट को चेंज कर लेना है। इसमें देखिएगा वन प्रेशर फुट का यूज़ करना है आपको और इस तरीके से फोल्ड करके आप यहाँ से इसे अटैच कर लीजिए। अच्छे से सिलाई लगाकर आप पाइपिंग तैयार कर लीजिएगा। इसमें जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है कट कर लेंगे। तो इस तरीके से हम यहाँ पे फिनिशिंग दे देंगे, कट कर लेंगे। और अब हमें यहाँ पे देखिए इसे मेन फैब्रिक पे पहले सेट करना है। तो आपको इसको ऊपर की ओर से रखते हुए यहाँ पे हाफ इंच आप कपड़े को लीजिएगा सिलाई में और इसके बाद आपको यहाँ पे सिलाई से इसे अटैच कर लेना है। पहले अच्छे से हम अटैच कर लेंगे, एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। और अब हम यहाँ पे बीच से सेंटर से हम इसमें बीच सेंटर से कट करेंगे छोटा-छोटा। इस तरीके से यह काफ़ी अच्छे से ये हमारा फिनिशिंग रहेगा। और यहाँ से आपको ये दूसरे पीसेस को लेना है। दूसरे पीसेस को आपको यहाँ से ऊपर की ओर से अटैच करना है। ये देखिएगा इस तरीके से। अगर आपको डायरेक्ट यहाँ पे अटैच करने में प्रॉब्लम आती है ना, तो आप सबसे पहले क्या कीजिए, इसे पिन से अटैच कर लीजिए या एक कच्ची सिलाई लगाकर आप पहले अटैच कर लीजिए और उसके बाद आप इसे पक्का भी कर सकते हैं।
यहाँ से हम इस तरीके से देखिए क्या करेंगे, इसको हल्के हाथों से सेट करते जाएँगे और सिलाई से हम अटैच कर लेंगे। अच्छे से सिलाई लगा लेने के बाद देखिए इसे हम फोल्ड कर लेंगे सीधी की ओर। नीचे से आपको देखिए थोड़ा बहुत जो एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है ना, आप इसको कट करके बराबर कर लीजिएगा। और ये हमारा अटैच हो चुका है। नीचे से अब हम कमर पट्टी बना लेंगे। कमर पट्टी को बनाने के लिए मैंने तीन इंच की फैब्रिक को ली है इसकी चौड़ाई में और इस तरीके से हम डबल फोल्ड लगाकर इसे अटैच कर लेंगे। तो यहाँ से अच्छे से हम अटैच कर लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा आप कट कर लीजिए ऊपर की ओर से। हाफ़ इंच कपड़े को आपको एक्स्ट्रा रखना है ताकि इसे हम यहाँ से फिनिशिंग देंगे फोल्ड करके। इसके बाद आप पलट कर एक सिलाई यहाँ पे ऊपर की ओर से लगा लीजिएगा अस्तर में। ये देखिए, इस तरीके से पट्टी के ऊपर हमारी सिलाई आएगी और एक सिलाई अब हम इसे फोल्ड कर कर अच्छे से पक्का कर लेंगे। और इस तरीके से ये हमारा प्रिंसेस कट से डिज़ाइन हमारा तैयार हो चुका है फ्रंट से। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।